This is our first child.
ये हमारा पहला बच्चा है।
We have so many dreams about her.
हमने बहुत सपने देखे हैं।
That's why.
जब रूस ने यूक्रेन पर हमला किया, तब कीएव में रह रही नीतू की प्रेगनेंसी का नवा महीना शुरू हो गया था।
Yeah, of course. Because of nine month.
उसी नाजुक हालत में उन्हें और उनके पति को सब कुछ छोड़ भागना पड़ा।
But if she was Indians who are jobless, that helped as an helped a lot for the Indians over there.
जब वो पोलैंड पहुँचे तो नीतू दहशत में थीं।
When we met her, she was basically having a trauma.
Poland के राहत शिविर में काम कर रहे Rajesh और उनकी पत्नी अंजना से ये देखा नहीं गया और अजनबी होते हुए भी नीतू को अपने घर ले आए।
Uh, I mean, it's, it's correct. Uh, yeah, I mean, हम लोगों ने क्या किया तो हम जा रहा था वापस मगर उसके बाद I mean, that pulls you back, right? After seeing that crying, um, you see her eyes feeling helpless.
उन्हें रोता देखकर हम रुक गए।
Yeah, and we didn't go to the
उनकी आँखों में बहुत मजबूरी थी।
दो मलयाली परिवार जिन्हें मिलाया भारत सरकार के साथ मिलकर भारतीयों की मदद कर रही केरल एसोसिएशन ऑफ़ पोलैंड ने।
If she can speak in her own mother language, mother tongue to another lady, she will feel a little bit comfortable.
अपनी ज़बान में किसी और औरत से बात करने से वो सहज महसूस करेगी।
So that's why he took me.
ऐसा सोचकर ही ये मुझे ले गए थे।
And when I saw her, uh, we both were sad.
उससे मिलकर हमें बहुत दुख हुआ और हमने फैसला कर लिया।
So we decided.
चार साल से यूक्रेन में रह रहे अभिजीत एक फास्ट फ़ूड जॉइंट चलाने लगे थे। अपने होने वाले बच्चे की ज़रूरत का सारा सामान जुटा रहे थे।
We bought some <laughs> little clothes and all the things for after delivery things, all the things we bought and some toys.
हमने छोटे छोटे कपड़े खरीदे, वो सब सामान जो डिलीवरी के बाद चाहिए होगा, सब खरीदा। उसके लिए खिलौने भी लिए।
जब ट्रेन स्टेशन को भागने की नौबत आई तो डर और घबराहट में बहुत कुछ पीछे छूट गया।
First we packed big trolley.
पहले हमने बड़ा बैग पैक किया, फिर मैंने इनसे कहा कि अगर कुछ हो गया तो हम इसको लेकर कैसे भागेंगे।
Then I told that how can we just run with this one if anything happens?
तो सब छोड़ बस बच्चे का सामान रखा।
So we just left all the things and took this all this hard time.
इस मुश्किल दौर में वो बहादुर बनी रही।
She is very bold.
I am not that much bold before the pregnancy.
He said the situation situation makes
गर्भवती होने से पहले मैं इतनी बहादुर नहीं थी, पर अब मैं माँ बन गई हूँ, अपने बच्चे का ख्याल रखना चाहती हूँ, इसलिए बहादुर हो गई हूँ।
Now I am a mother. I want to take care of my child. That's why I am become that much bold. Uh, we are not safe right now because we don't have
अभी हम सुरक्षित नहीं हैं, क्योंकि हमारे पास रहने की जगह नहीं है।
stay. We don't have any apartment. <laughs> We just help of other people.
सिर्फ़ दूसरों की मदद से हम यहाँ रह रहे हैं।
We don't have apartment.
इनके पास कोई नौकरी नहीं है।
He don't have any job, and we don't have
ज़िंदगी चलाने के लिए पैसे नहीं हैं। मुझे नहीं पता हम क्या करेंगे।
money for living. I don't know what to do.
and this is for
पर एक अनमोल चीज़ है नीतू और अभिजीत के पास।
just for a walk we can just take the baby outside.
Yeah. So you so you can carry that.
Rajesh जैसे कई लोगों का प्यार और मदद।
When there is war, what does it mean, right?
जब जंग छिड़ी हो तो और
End of the day,
It can happen to anyone.
कुछ मायने नहीं रखता।
anybody. It can happen in Poland also, right?
ये पोलैंड में या कहीं भी हो सकता है।
Anywhere
लोगों की अपनी सीमाएँ होती हैं और उन्हें तोड़ने के लिए मुझे लगता है कि हमें अपने दिल खोलने होंगे।
place, right? And to break those boundaries, I think we need to basically open our hearts. I think so. Yeah.
हम जितना सोचेंगे उतना उलझते जाएँगे, तो कम सोचें और जो बन पड़े कर दें।
And the more we think, we become complicated. So try to think less. That's how.
Karma will reflect back.
अच्छे कर्म से कुछ अच्छा ही होगा।
Eh?
ऑपरेशन गंगा की मदद से ज़िंदगी और मौत के खतरों से बचकर पैदा होने वाले अपने बच्चे का नाम नीतू और अभिजीत यादगार बनाना चाहते हैं।
We will call
हम उसे गंगा बुलाएँगे।
as Ganga.
Operation Ganga, that, that that's the main thing.
Operation Ganga की वजह से ही तो हम यहाँ सुरक्षित पहुँच सके।
Because that pro that mission was safe here.
इस मिशन की बदौलत ये संगठन बॉर्डर पहुँचे और हमारी मदद की।
But in my lifetime, I cannot <laughs> forget these two guys.
इस ज़िंदगी में मैं राजेश और अंजना को कभी नहीं भूल पाऊँगा।
It's really, I mean.